नमस्कार फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है chitwan live learning पर। आज मैं आपको बाल विकास से संबंधित जेरोम ब्रूनर का अधिगम सिद्धांत पढ़ाने जा रही हूँ। ये सिद्धांत किस तरीके से अन्वेषण सिद्धांत, संरचना सिद्धांत और बौद्धिक विकास का सिद्धांत जाना जाता है, हम इस वीडियो में स्टडी करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं बाल विकास का अधिगम सिद्धांत। स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट सबसे कहूँगी कि जो भी बच्चा इस चैनल पर नया है वो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर ले, ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आपको समय से होती रहे। इसके साथ साथ वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर करके जाइएगा। स्टार्ट करते हैं बाल विकास में जेरोम ब्रूनर का अधिगम सिद्धांत। जेरोम ब्रूनर का अधिगम सिद्धांत के अंतर्गत देखिए, जैसे कि मैंने भी बताया है कि इस सिद्धांत को अन्वेषण सिद्धांत, संरचना सिद्धांत भी कहा जाता है। अन्वेषण सिद्धांत इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन्होंने इस सिद्धांत में खोज पर विशेष बल दिया है। यानी कि जब भी कोई बालक, कोई व्यक्ति किसी समस्या में फंसा होता है तो उसके समाधान के लिए उसे खोज करनी चाहिए, उसे अपनी समस्या को सुलझाने के लिए उसके ऊपर रिसर्च करना चाहिए। इसलिए इन्होंने इस सिद्धांत को खोज का विषय यानी कि अन्वेषण सिद्धांत भी कहा गया है, कहा है। और दूसरा संरचना सिद्धांत, संरचना सिद्धांत इन्होंने इसलिए कहा है सिद्धांत को क्योंकि ये पाठ्यक्रम की, बालक के सीखने के लिए किस तरीके का पाठ्यक्रम होना चाहिए, कैसी उसकी संरचना होनी चाहिए, किस एज के बच्चे के लिए कैसा पाठ्यक्रम ज़रूरी है, उसके ऊपर इन्होंने विशेष ध्यान दिया है। इसलिए इन्हें संरचनावाद यानी कि संरचना सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। उसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट बन जाता है स्टूडेंट्स अमेरिकी वैज्ञानिक, क्योंकि ये एक अमेरिका से बिलोंग, ये अमेरिका से बिलोंग करते थे, इसलिए इन्हें, इसलिए ये एक अमेरिकी वैज्ञानिक थे। नियम दिया है इन्होंने स्टूडेंट्स, नियम दिया था ये 1960 में, 1960 में ये सिद्धांत आया था। अगले बात है बल दिया, बल दिया इन्होंने संज्ञानात्मक मनोविज्ञान तथा संरचनात्मकता पर। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन, ये नियम कब आया था, 1960 में, कहाँ के थे, उन्नीस, अमेरिका, अमेरिका के थे। जेरोम ब्रूनर के अधिगम सिद्धांत किससे संबंधित है, अन्वेषण से या संरचना से, तो दोनों से संबंधित है। अगला पॉइंट आ जाता है स्टूडेंट्स संरचनात्मकता की। संरचनात्मकता आखिर है क्या, क्या कहा है इन्होंने संरचनात्मकता के बारे में, तो स्वयं के लिए ज्ञान की संरचना करना ही संरचनात्मकता का अर्थ है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है महत्वपूर्ण तथ्य। कौन कौन से इन्होंने इंपॉर्टेंट तथ्य बताए हैं इस सिद्धांत के अंदर। इस सिद्धांत के अंदर इन्होंने जो इंपॉर्टेंट तथ्य बताए हैं वो है आधारभूत सिद्धांतों का ज्ञान।
ठीक है, जितने भी सिद्धांत हैं उनका इस संरचनात्मकता से, यानी कि संरचना जब हम किसी पाठ्यक्रम की बनाते हैं तो उससे हमें हर सिद्धांतों का पूर्ण रूप से ज्ञान हो जाता है। उसके अलावा मूल सिद्धांतों और प्रत्ययों की समझ, जिससे हमें, जिससे व्यक्ति को, बालक को, जो शिक्षक है, जो पढ़ाने जा रहा है, पाठ्यक्रम को तैयार कर रहा है, उसको अपने हर एक सिद्धांत का जो मीनिंग है उसकी समझ हो जाती है। उसके बाद है सिद्धांतों का स्थायित्व, यानी कि जब कोई भी व्यक्ति खोज विधि के माध्यम से समस्या का समाधान करता है तो हर एक सिद्धांत जो है सही ढंग से उसका स्थायित्व मस्तिष्क में रहता है। और जो संरचना के साथ जब हम इसे जोड़ते हैं तो संरचना के साथ भी बालक जो है, जो शिक्षक है, उसके मस्तिष्क में जितने भी सिद्धांत हैं वो सही तरीके से अपना स्थान ले लेते हैं। नेक्स्ट है निरंतर पुनर्विचार। यहाँ पर ये कहना चाहते हैं जेरोम ब्रूनर जी कि जितने जब कोई व्यक्ति पाठ्यक्रम का निर्माण करता है या जब एक शिक्षक जो है पाठ्यक्रम का निर्माण करता है तो निर्माण करने के समय उसे जब वो हर एक चीज़ के बारे में एनालिसिस करेगा, खोज करेगा, निरंतर पुनर्विचार करेगा, तो उसको ये पता होता है कि किस समय पर किस तरह के पाठ्यक्रम की आवश्यकता होती है और समय के आधार पर पाठ्यक्रम में किस तरह से चेंजेस किया जाना चाहिए। इसके लिए ये जेरोम ब्रूनर जी निरंतर पुनर्विचार के बारे में भी चर्चा करते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट में, ब्रूनर के विकास का सिद्धांत व अवस्थाएँ। ब्रूनर के विकास के सिद्धांत को स्टूडेंट्स बौद्धिक विकास का सिद्धांत भी कहा जाता है, जैसा कि मैंने भी ऊपर बताया है, क्योंकि ये संज्ञानात्मक जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से भी संबंधित है। इन्होंने कितनी अवस्थाएँ बताई, जैसे जीन पियाजे जी ने चार अवस्थाएँ बताई थी तो इन्होंने तीन अवस्थाएँ बताई हैं। कौन कौन सी हैं अवस्थाएँ, चलिए पता कर लेते हैं। सबसे पहला है सक्रिय विधि। सक्रिय विधि यानी कि एन एक्टिव मोड। सक्रिय विधि जिसमें बच्चा एक्टिव रहता है, जिसमें जो बच्चा है वो क्रिया करता रहता है, तो उसको इन्होंने सक्रिय विधि कहा है। सक्रिय विधि का जो टाइमिंग इन्होंने बताया है, जन्म से दो वर्ष की अवस्था को सक्रिय विधि के अंतर्गत रखा है। प्रमुख साधन को इन्होंने क्रिया कहा है, यानी कि कार्य जो बच्चा करता रहता है, एक्टिव रहता है, उसको इन्होंने इसका प्रमुख साधन कहा है। अतः बालकों को पाठ्य वस्तु, बालकों में पाठ्य वस्तु को सिखाने के लिए क्रिया की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट ले लेते हैं स्थूल विधि। स्थूल विधि क्या है? इन स्थूल विधि को उन्होंने आइकॉनिक मोड कहा है और आइकॉनिक मोड क्या है, ये तीन से छः वर्ष की अवस्था को आइकॉनिक मोड कहा है। बच्चा मूर्त रूप से सोचने समझने लगता है इस अवस्था में, अतः बालकों में बोध को विकसित करने के लिए मॉडल्स, चित्र आदि, चार्ट आदि का प्रयोग किया जाना चाहिए। ये इस चीज़ को कह रहे हैं क्योंकि मूर्त अवस्था में बच्चा जिस चीज़ को सॉलिड रूप से देखता है उस चीज़ को आसानी से सीख जाता है।
नेक्स्ट है प्रतीकात्मक विधि। प्रतीकात्मक विधि यानी कि सिंबॉलिक मोड, ये जीन इनके अनुसार, जेरोम ब्रूनर जी के अनुसार सर्वोच्च अवस्था है, ठीक है। दूसरा है सात वर्ष की आयु के ऊपर वाले व्यक्तियों के बच्चों के लिए, क्योंकि ये अवस्था प्रतीकात्मक जो विधि है ये सात वर्ष से ऊपर वाले बालकों के लिए प्रयोग की जाती है। इस उम्र में बालक अनुभवों को भाषा के भाषा के माध्यम से व्यक्त करता है। जो भी उसके अनुभव है उसको वो बोल के अपना सामने वाले से चर्चा करता है। ब्रूनर का मानना है कि भाषाई प्रतीकों के माध्यम से जो अनुभवों के संसार का प्रतिनिधित्व किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है ब्रूनर विकासात्मक मनोविज्ञान एवं संज्ञानात्मक अधिगम को परस्पर संबंधित मानते हैं, क्योंकि ये विकासात्मक मनोविज्ञान जो है और संज्ञानात्मक अधिगम दोनों को संबंधित मानते हैं। उनके अनुसार अधिगमकर्ता एक सक्रिय एवं प्रतिक्रिया करने वाला जीवित प्राणी है। ये पॉइंट टू पॉइंट आप देखते चलेंगे। वह ज्ञान का पिपासु निर्माता एवं विचारक है। अधिगमकर्ता वह व्यक्ति है जो व्यवहारों का चयन करता है एवं लक्ष्य प्राप्ति हेतु अधिगम को रूपांतरित करता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब चलते हैं ब्रूनर के सिद्धांत की व्याख्या की तरफ कि इन्होंने अपने सिद्धांत की व्याख्या किस तरीके से करी है। ब्रूनर के सिद्धांतों को हम निम्न भागों में विभाजित कर सकते हैं। पहला है विश्लेषणात्मक चिंतन बनाम अंतर्दर्शी चिंतन। विश्लेषणात्मक चिंतन बनाम अंतर्दर्शी चिंतन का क्या मतलब है, क्या बताया है इन्होंने कि विश्लेषणात्मक चिंतन पर अंतर्दृष्टि अंतर्दर्शी चिंतन की अपेक्षा अधिक ध्यान दिया जाता है, जबकि अंतर्दर्शी चिंतन किसी विषय को सीखने हेतु अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि अंतर्दर्शन द्वारा ही पाठ को तत्काल ग्रहण किया जा सकता है। कहने का मतलब ये है कि आज की जो शिक्षण व्यवस्था है उसमें विश्लेषणात्मक चिंतन ज़्यादा होता है, जबकि ये अंतर्दर्शी चिंतन को इम्पोर्टेंस दे रहे हैं। ये कह रहे हैं कि विश्लेषणात्मक चिंतन तो है ही, लेकिन जब व्यक्ति अंतर्दर्शन यानी कि किसी भी बात को, किसी भी चिंतन को अंतर्दर्शी तरीके से करता है तो उसकी उसे संपूर्ण रूप से समझ हो जाती है। इसलिए पाठ्यक्रम में अंतर्दर्शन को भी स्थान दिया जाना चाहिए। नंबर टू पॉइंट उन्होंने बताया तत्परता। तत्परता क्या है कि उनके अनुसार किसी भी उम्र के बालक को कोई भी विषय सीखने हेतु तत्पर किया जा सकता है। तत्परता के पॉइंट में इन्होंने बताया है कि जब भी कोई व्यक्ति, कोई भी उम्र का बच्चा हो, उसे किसी भी तरह से सीखने के लिए तैयार किया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट में इन्होंने बताया शिक्षार्थियों द्वारा स्वयं कार्य करने की उपयोगिता, कि हर एक बालक जो शिक्षार्थी है, जो सीखने वाला है, उसे वो कार्य खुद करने देने देना चाहिए, जिससे उसे ज़्यादा लाभ होगा।
अगला पॉइंट है, इन्होंने अन्वेषणात्मक अधिगम पर जोर दिया है, क्योंकि अभी हमने पीछे बताया अन्वेषणात्मक अधिगम पर जोर देने की वजह से ही इस सिद्धांत को अन्वे अन्वेषण सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। इसलिए इन्होंने खोज करने के, यानी कि जब भी कोई समस्या बच्चे के सामने आती है पढ़ने में, लिखने में, तो टीचर को उसको उस समस्या के समाधान के लिए उसे खुद से खोज करने के लिए, यानी कि रिसर्च करने के लिए दे देना चाहिए कि आप इस समस्या को अपने तरीके से सोल्व करो। देन उसके बाद अगर उससे नहीं होता तब उसकी जो शिक्षक है वो बीच-बीच में मदद कर सकता है। तो वो सीखना जो है सक्रिय रहता है और स्थायित्व लेकर रहता है, हमेशा तक बच्चे के दिमाग में, उसके जहन में बना रहता है। ठीक है, नेक्स्ट है पाठ की संरचना। यहाँ पर इन्होंने पाठ की संरचना को विशेष महत्व दिया है कि जैसा पाठ की संरचना होगी, जो बच्चे के आईक्यू के आधार पर, उसकी बुद्धि के आधार पर, उसके उसके समाज के आधार पर, उसके शरीर, उसके समाज के आधार पर और जिस तरह का उसकी परिपक्वता है उसके आधार पर जो पाठ की संरचना होनी चाहिए। नेक्स्ट आ जाता है संबद्धता। संबद्धता या फिर संबद्धता का महत्व। ठीक है, देखिए यहाँ पर संबद्धता जो है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है व्यक्तिगत संबद्धता और दूसरा है सामाजिक संबद्धता। संबद्धता में के आधार पर उन्होंने क्या है, क्या कहा है ब्रूनर ने? ब्रूनर ने कहा है कि शिक्षा सिर्फ व्यक्तिगत रूप से नहीं बल्कि सामाजिक उद्देश्यों एवं लक्ष्यों के अनुरूप होनी चाहिए। यानी कि शिक्षा का संबंध जो है वो समाज और व्यक्ति दोनों से होना चाहिए। अगला है ब्रूनर के सिद्धांत के लाभ, कि ब्रूनर के सिद्धांत के कितने लाभ हैं ये देखिएगा। यह सिद्धांत सक्रिय सहभागिता को प्रभावित करता है, यह शिक्षण प्रेरणा को बढ़ावा देता है, स्वायत्तता, जिम्मेदारी और स्वतंत्रता को बढ़ावा देता है। यह सिद्धांत बालक को समस्या समाधान के लिए खोज पर बल देता है, पाठ्यचर्या निर्माण व संज्ञानात्मक विकास में विशेष रूप से लाभकारी है। ओके स्टूडेंट्स, आपको सारे नोट्स मिल चुके हैं ब्रूनर के सिद्धांत के, तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये नोट पसंद आया होगा, आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरे द्वारा दिए हुए नोट्स अच्छे लग रहे हैं तो आप इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब व शेयर अवश्य करें, ताकि आने वाली सब्सक्राइब इसलिए करें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आपको समय से होती रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।